नमस्कार, मैं हूँ विवेकानंद यादव, आप देख रहे हैं Khabar Bihar 24। चारा घोटाले मामले में सजा काट रहे लालू प्रसाद यादव को कल जमानत नहीं दी गई। सीबीआई के कड़े विरोध के बाद कोर्ट ने माना कि लालू प्रसाद यादव को आधी सजा काटने में 60 दिन कम है। 60 दिन के बाद जमानत की सुनवाई की जाएगी। तत्काल सीबीआई कोर्ट के न्यायाधीश अपरेश कुमार सिंह ने जमानत याचिका को खारिज कर दी। उधर लालू प्रसाद यादव के पक्ष रखने वाले बड़े अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने अदालत से आग्रह किया कि इसी याचिका को स्थगित किया जाए, लेकिन कोर्ट ने कहा कि नहीं, दो महीने के बाद फिर से जमानत याचिका दाखिल करनी होगी। लालू प्रसाद यादव के दुमका कोषागार मामले में जमानत मिलनी थी, लेकिन दो महीने और सजा काटनी होगी। सात वर्ष की सजा लालू प्रसाद यादव को मिली थी, जिसमें आधी सजा काटने की बात थी, लेकिन सीबीआई ने प्रस्तुत किया दस्तावेज जिसमें दो महीने की सजा और लालू प्रसाद यादव को काटनी होगी, यानी साठ दिन के बाद लालू प्रसाद यादव को जमानत मिल सकती है। इसी मुद्दे को लेकर लालू प्रसाद यादव के जमानत याचिका को खारिज कर दी गई। कहा जा रहा है कि उम्मीद थी कि लालू प्रसाद यादव को जमानत मिलेगी, क्योंकि आधार आधार बनाया गया था कि लालू प्रसाद यादव का स्वास्थ्य काफी खराब है, इसलिए इन्हें जमानत मिलनी चाहिए। लेकिन जो कोर्ट को लगा कि साठ दिन और सजा उन्हें काटनी होगी, साठ दिन के बाद जमानत दी जाएगी। इस आदेश के बाद राजद परिवार में खुशी का जो माहौल था कि आज जमानत मिलेगी, वह गम में बदल गया। मानो लगता है कि लालू प्रसाद यादव को अभी कुछ दिन और जेल में रहना होगा। हमने पहले भी वीडियो में कहा था कि अभी लालू जी को जेल में रहना ही होगा। वर्तमान में लालू प्रसाद यादव इलाजरत हैं, दिल्ली एम्स में इलाजरत हैं और उनकी तबीयत में कहा जाता है कि कुछ सुधार है। तो दो महीने के बाद अब याचिका दाखिल की जाएगी, जमानत याचिका। उस जमानत याचिका पर सुनवाई के बाद उम्मीद जगी है कि लालू प्रसाद यादव को जमानत मिलेगी। चार मामले में तीन में मुकदमा में जमानत मिल चुका है। दुमका कोषागार से अवैध निकासी मामले में जमानत मिलनी बाकी है, फिर लालू जी जेल से बाहर आ सकते हैं। मेरा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। धन्यवाद।